आज़ादी का अठहत्तरवां स्वाधीनता दिवस हम मनाने जा रहे हैं। हमारे साथ में कॉप्स ऑफ मिलिट्री पुलिस यानी कि सेना पुलिस के कुछ लोग मौजूद हैं जो आज़ादी की धुन पूरे जयपुर वासियों को, पूरे प्रदेश वासियों को सुना रहे थे थोड़ी देर पहले। आपको बता दें कि इनसे हम बात करेंगे। सर, आज़ादी का अठहत्तरवां स्वाधीनता दिवस हम मनाने जा रहे हैं और आज आप लोग आज़ादी की धुनें पूर्व संध्या पर आप लोग जयपुर वासियों को सुना रहे हैं। आपसे हम सिर्फ एक छोटा सा सवाल हम करना चाहेंगे, जब ये आज़ादी की धुन आप लोग जब बजाते हैं तब क्या जज्बा आता है?
हम ये महसूस करते हैं और ये देशवासियों को महसूस कराना चाहते हैं कि जो हमारा देश आज़ादी से लेके अभी तक जो हमारे वीरों ने, जो हमारे देश के जवानों ने और देश के जो शहीदों ने जो काम किया है, उसका हम याद दिलाते हैं, उनके स्मरण में ये काम करते हैं। इसके लिए हमें इस देश के लिए, हम सभी के लिए गर्व का पल है और बहुत अच्छा लगता है ऐसे करने में और ऐसे बोलने में और ये संध्या में। भगवान करे ऊपर वाले की कृपा हो कि हम सौ साल, हज़ार साल, लाखों करोड़ों साल योनियों तक हम ऐसे ही आते रहें और ऐसे ही चलता रहे। ये हम सभी देशवासियों को शुभकामना के साथ तहे दिल से नमस्कार एंड जय हिंद बोलता हूँ।
सर, एक छोटा सवाल और है, जब भी स्वाधीनता दिवस आता है, पंद्रह अगस्त आती है, तब सेना पे जो जवान होते हैं, जो शहीद हो गए हैं, उनको सब याद करते हैं, लेकिन जो जज्बा आप जो दिलाते हैं, आप भले ही आप बॉर्डर पे नहीं जाते हो, लेकिन उसके बाद आपकी संगीत की धुनों से जो देशभक्ति का जो जज्बा आता है, कहीं ना कहीं देश की आज़ादी में, देश की रक्षा में एक योगदान आपका भी है, इस पर क्या कहें?
सर, देश में चींटी के लिए, दुनिया में चींटी के लिए भी कोई जगह नहीं है, लेकिन चींटी भी अपने ताकत से ज़्यादा वजन उठाता है। वैसे ही सर, कहीं भी कोई भी रहे, अपने देश के लिए थोड़ा बहुत सोचे, थोड़ा बहुत काम करे, वो हर एक स्तर पे, किसी भी स्तर पे बहुत अच्छा रहेगा सर। ये मैं, मेरा सोच है। मैं नायब सूबेदार R P Yadav, corps of military police का बैंड का टू आई सी हूँ, इंचार्ज हूँ सर, सेकंड।
ये थे हमारे साथ यादव जी और इनका साफ तौर पर कहना है कि भले ही हम लोग आज़ादी की धुन बजाते हैं, लेकिन जिस प्रकार से चींटी को कोई गिनता नहीं है, लेकिन चींटी अगर अपनी पे आ जाए तो एक हाथी को भी धूल चटा सकती है, वैसे ही इनका बैंड जो धुनें बजाता है, कहीं ना कहीं आज़ादी में, इस देश की रक्षा में जो जज्बा ये लोग अपनी धुनों से जगाते हैं, इनका भी उतना ही योगदान है जो देश की रक्षा के लिए हमारी बॉर्डर पे मौजूद उन सैनिकों का है जो बिना सोए रात दिन हमारी रक्षा करते हैं ताकि हम चैन से सो सके। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।